Welcome guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट वीडियो में। एंड आज भी क्या हुआ मार्केट में, ओवरऑल तो मार्केट रेंज में दिखाई देगी आपको, लेकिन फिर से काम लेवल्स पे ही हुआ है। आप आज भी देखोगे bank nifty में हमने आपको एक ही टारगेट बताया था 47,680, मेजर रेजिस्टेंस लेवल भी है, मेजर सपोर्ट लेवल था 47,430। आज के पूरे दिन की रेंज bank nifty में यही दोनों लेवल्स हैं। लोअर साइड सपोर्ट से बाउंस आया और अपसाइड रेजिस्टेंस से मार्केट में सेल ऑफ आया। पूरा दिन यही हुआ है मार्केट। अब देखो लेवल्स ने कमाल से वर्क किया आज की मार्केट में, लेकिन ऐसी मार्केट में लोगों को ये सवाल रहते हैं, सर लेवल पे तो काम हुआ, ट्रेड भी हमें पता है, पर ऑप्शन बाइंग में ज़्यादा प्रॉफिट मिलता नहीं है जब मार्केट में मूव छोटे हों। देखो पहली चीज़, इससे बेटर सेटअप तो पॉसिबल नहीं है, ये तो आपको क्लियरली दिख रहा है, क्योंकि हमने रैली में बात की थी 47,680 तक ही एक पोजिशनल लेवल भी है, इंट्राडे लेवल भी है, मेजर रेजिस्टेंस, वही टॉप बना दो बार, और सपोर्ट भी बिल्कुल हमारा लेवल है, तो इससे बेटर सेटअप तो पॉसिबल नहीं है। अब पर ये कमेंट्स आते हैं सेटअप ने तो काम किया लेकिन प्रॉफिट कैसे बनेगा। अब देखो प्रॉफिट ऑप्शन बाइंग में बनाना यहाँ बहुत मुश्किल है, लेकिन ऑप्शन सेलर्स को ज़रूर इन लेवल से प्रॉफिट हुआ होगा। कल की वीडियो में मैंने कहा भी था कि ऑप्शन सेलिंग के थ्रू आप trades बना सकते हैं, ऑप्शन सेलिंग में अच्छा प्रॉफिट आपको मिल जाएगा। एक तो मार्केट रेंज बाउंड भी है, ऊपर से आपके डायरेक्शन में भी मार्केट मूव कर रही है, क्योंकि यहाँ आपको पता है कि आपको कॉल्स को शॉर्ट करना है रेजिस्टेंस पे, जब मार्केट ने रिजेक्शन फेस की तो वहाँ प्रॉफिट मिल रहा है। तो अब ये सवाल आता है क्या ऑप्शन बाइंग की जगह हम ऑप्शन सेलिंग कर ले, तो देखो इसका आंसर भी आपके पास ही है। अभी करंट मार्केट ऐसी चल रही है जहां ऑप्शन बायर्स को ज़्यादा प्रॉफिट नहीं मिल रहा, तो आप ऑप्शन सेलिंग में सोचेंगे कुछ ना कुछ प्रॉफिट तो ज़रूर मिलेगा और ठीक ठाक प्रॉफिट मिलेगा। लेकिन जिस दिन मार्केट कोई बड़ा मूव देगी ना, उस दिन आप रिग्रेट करोगे कि यार मैंने ऑप्शन सेलिंग क्यों की जब मेरे पास डायरेक्शन थी, क्योंकि ऑप्शन सेलिंग में मैक्सिमम प्रॉफिट 30 40 50% ही मिलेगा अगर बहुत बड़ा मूव भी आया, लेकिन ऑप्शन बाइंग में ऑप्शन टेन एक्स भी होते हैं, ये आपको पता है। तो सवाल वही है, क्या आप छोटे प्रॉफिट से सेटिस्फाइड हो तो आप ऑप्शन सेलिंग कर सकते हो, तब आपको रिग्रेट नहीं होना चाहिए कि भाई किसी दिन मार्केट में बहुत बड़ा मूव आ गया और उस दिन ऑप्शन सेलिंग में आपको 30-40% ही प्रॉफिट मिल रहा है और ऑप्शन बायर्स का ऑप्शन 3 4 5 एक्स हो चुका है, तो उस दिन आपको रिग्रेट नहीं होना चाहिए। तो बस ये सवाल आपको आंसर करना है अगर आपको ऑप्शन बाइंग से ऑप्शन सेलिंग की तरफ जाना है, क्योंकि ऑप्शन सेलिंग में प्रॉफिट लिमिटेड ही होगा, ऐसा नहीं होगा कि ऑप्शंस इतने ज़्यादा बढ़ जाएंगे, वहाँ ऐसी कहानी नहीं होती। प्रीमियम डीके होता है, थोड़ा बहुत मूव आएगा तो आपके डायरेक्शन में वैसे भी ऑप्शन रिड्यूस होगा तो प्रॉफिट मिलेगा, लेकिन कंपेयर नहीं कर सकते आप ऑप्शन बाइंग से। तो चलो आज आप कमेंट्स में बताओ आप क्या प्रेफर करोगे मार्केट में, ऑप्शन सेलिंग या ऑप्शन बाइंग, क्योंकि अगर आप ऑप्शन सेलिंग भी सीखना चाहते हैं तो वो भी हम वीडियोस बनाएंगे, लेकिन मैक्सिमम लोग नहीं कर सकते हैं। अभी तो मार्केट दिख रही है तो हाँ सबको लग रहा है ऑप्शन सेलिंग कर लो, लेकिन जिस दिन मार्केट में बड़ा मूव आएगा ना ऑप्शन सेलिंग आप नहीं करोगे, फिर ऑप्शन बाइंग की तरफ चले जाओगे। तो चलो ये तो रेंज बाउंड मार्केट की बात होगी, ओवरऑल मार्केट में हुआ क्या आज वो देख लेते हैं। एंड सबसे पहले चैनल पे नए हैं, डेली ऐसा परफेक्ट सेटअप मिस नहीं करना चाहते तो सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि हमसे बेटर लेवल्स और एनालिसिस आपको कहीं नहीं मिल सकता। ये हम डेली प्रूव करते हैं, आज भी आपको वही दिखाई देगा। देखिए मार्केट में गैप डाउन ओपनिंग, मॉर्निंग में मार्केट आके कहाँ सपोर्ट लेती है। हमारा सपोर्ट लेवल क्या था, 47,430। क्या इससे परफेक्ट कोई सपोर्ट लेवल हो सकता था? नहीं हो सकता था यार। मार्केट मॉर्निंग में आती है, लेवल को होल्ड करती है, ग्रीन कैंडल भी बनाती है, यहाँ से आप रिवर्सल भी प्ले कर सकते थे और रिवर्सल में अच्छी खासी रैली भी आई है। तो अगर आप ये रिवर्सल प्ले करते आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता। बेस्ट लेवल था ये सपोर्ट का। और देखो क्या गजब की रैली आई है। और मैंने वही चीज़ें कही आपको, मैं डेली समझाता हूँ, रैंडम कुछ भी नहीं करना। अगर मार्केट लेवल को ब्रेक करेगी तो उस डायरेक्शन में ट्रेड बनाना है, लेकिन मार्केट अगर खुद बताए आपको कि सपोर्ट को होल्ड कर रही है तो आप रिवर्सल प्ले कर सकते हैं। और वही रिवर्सल यहाँ पे प्ले हुआ है और गजब की रैली थी। और रेजिस्टेंस पे तो आपको पता ही है 47,680 कितना मेजर लेवल है, रेजिस्टेंस से आप फॉल भी प्ले कर सकते थे। लेकिन कहानी वही है ना कि फॉल इतना बड़ा नहीं था कि आपको कोई बहुत बड़ा प्रॉफिट हो जाता, लेकिन एटलीस्ट आपको डायरेक्शन सही पता है। अगर आप ऑपोजिट डायरेक्शन में होते तो समझो प्रीमियम डिके का भी लॉस हो रहा है आपको, एंड ओवरऑल भी मार्केट आपके अपोजिट मूव कर रही है तो ओवरऑल भी लॉस होगा, तो बड़ा लॉस होगा। तो एटलीस्ट आपको सही डायरेक्शन तो दे रहे हैं ये लेवल्स। ओवरऑल पूरा दिन रेंज में थी मार्केट। मॉर्निंग में एक अच्छा खासा ट्रेड आप बना सकते थे सेटअप से, उसके बाद लेवल से फॉल जरूर आया, लेकिन वही यार फॉल में कोई बहुत बड़ा मूव नहीं था तो कोई बहुत बड़ा प्रॉफिट भी देखने को नहीं मिला होगा। ये bank nifty की बात हुई, अब bank nifty का कल का सेटअप भी जानेंगे, कल एक्सपायरी है, लेकिन पहले एक बार Nifty भी देख लेते हैं। Nifty में क्या हुआ, Nifty में भी देखो लेवल का मैजिक, मॉर्निंग में फॉल आ रहा है लेकिन मार्केट ने कहाँ सपोर्ट लिया, 22,430 पे। ये हमारा सपोर्ट लेवल था, मार्केट ने साइन भी दिया होल्ड करने का और यहाँ से बाउंस बैक और रैली, एक ही कैंडल में इतनी बड़ी रैली आ गई। लेकिन आपने यहाँ पे प्रॉफिट जरूर बनाया होगा अगर आपने इस सपोर्ट से बाउंस प्ले किया होगा। और ऑलमोस्ट 22,500 के आसपास आज का टॉप लगा है। ये क्यों मेजर रेजिस्टेंस है, क्लियरली मैंने आपको ऑप्शन चेन भी, भी बताया था, ओवरऑल भी डिस्कस किया था, तो वहीं ऑलमोस्ट आज का टॉप लगा। फिर मार्केट में फॉल आता है और उसके बाद पूरा दिन मार्केट रेंज में थी। देखो लेवल काम कर रहा है, लेवल क्या है इसके बाद 22,430 लेवल लोअर साइड ब्रेक हुआ है, मार्केट बार बार वहां लेवल पे रेजिस्टेंस फेस कर रही है, लेवल से डिप भी आ रहा है, लेकिन डिप सिर्फ 30 पॉइंट्स का है यार। 30 पॉइंट्स में ऑप्शन में प्रॉफिट नहीं बनता है, और स्पेशली जिस दिन एक्सपायरी ना हो उस दिन तो बहुत ही मुश्किल है। इसके बाद जब डे एंड में इसका ब्रेकआउट दिया तो वहां भी ऑलमोस्ट एक रैली आई, वो भी थर्टी थर्टी फाइव पॉइंट्स की थी। तो जो मूव्स थे लेवल ने चाहे काम किया हो या ना किया हो, ट्रेड नहीं बन सकते ना। ट्रेड बनाने के लिए मूवमेंट चाहिए, वो मूवमेंट थी नहीं मार्केट में।
यहाँ भी ऑलमोस्ट जो ट्रेड था वो मॉर्निंग में था एक, उसके अलावा कोई ट्रेड थे नहीं। और फिर Nifty की भी अपडेट मैंने आपको इसीलिए नहीं दी क्योंकि फिर Nifty में भी मूव्स नहीं थे, कहीं भी ट्रेड बनाते प्रीमियम डीके चल रहा था, प्रॉफिट बनाना बहुत मुश्किल था, तो इसलिए मैंने आपको इंट्राडे आज कोई अपडेट नहीं दी ताकि आप ट्रेड ना करो। प्रीमियम डीके चल रहा है, आज एक्सपायरी है तो क्यों ट्रेड करना है रैंडमली। पर आज की मार्केट हो चुकी है, कल के डिस्कशन करते हैं क्या लेवल्स इंपॉर्टेंट होंगे, कैसे ट्रेड्स बना सकते हैं, वो डायरेक्टली डिस्कस कर लेते हैं। पहले bank nifty की बात करते हैं जिसकी एक्सपायरी है, फिर Nifty पे आएंगे, चार्ट्स पे भी डिस्कस करेंगे, ऑप्शन चेन पे भी बात करेंगे। bank nifty में कोई सवाल ही नहीं है लेवल्स का, पता होना चाहिए आपको लेवल्स, मैं तो बता ही रहा हूँ, लेकिन ऑलरेडी भी पता होना चाहिए। मार्केट ने बार बार हमारे लेवल्स पे काम किया है, सेम लेवल्स है, वैसे भी हम लेवल्स चेंज नहीं करते लेकिन अभी भी सेम है। लोग क्या करेंगे, कल मार्केट में 47,680 नहीं आया था तो आपको दिखा होगा लोग 47,600 लेवल की बात कर रहे थे, 620, 630 लेवल की बात कर रहे थे, लेकिन हमने सिंपली बताया था भाई यही लेवल है हमारा, हम डेली मार्केट के अकॉर्डिंग लेवल चेंज नहीं करते हैं, बहुत रिसर्च करके लेवल निकाला, इसी लेवल पे मार्केट काम करेगी जब लेवल पे आएगी। और देख लो आज लोग अपने लेवल डेली चेंज कर देते हैं, कोई स्टैंड ही नहीं है उनका, और हम डेली प्रूव करते हैं कि मार्केट सेम लेवल्स पे बार बार काम करती है। बॉटम भी आप देख लो, चाहे वही लेवल था 47,430, तो लेवल्स कल के लिए भी यही दोनों है, चेंज हम वैसे भी नहीं करते हैं। अब मार्केट इसी रेंज में काम कर रही है तो सेम यही लेवल्स है। अब करना क्या है, ट्रेड कैसे बनेंगे, तो अगर मार्केट को बुलिश होना है तो भाई 47,680 के रेजिस्टेंस को ब्रेक करना पड़ेगा, तब मार्केट में एक रैली आएगी ट्रेंडिंग, और तब टारगेट होगा 47,940 से 48,000 का जोन। लेकिन कब ये ट्रेड बनेगा, जब ये रेजिस्टेंस ब्रेक होगी कंफर्मेशन के साथ। अगर मार्केट लेवल पे रेजिस्टेंस फेस करे तो आपको पता है आपको वहां से रिवर्सल में फॉल भी प्ले कर सकते हैं, जो आज हमें प्ले करने को मिला भी। यहां भी देखो सडन रैली आई थी, लेकिन मार्केट लेवल पे आके रुकी, फिर फॉल आया, तो कमाल का लेवल है, यूज करो बस। तो अपसाइड यही है, डाउन साइड भी सेम चीज है, 47,430 मेजर सपोर्ट ब्रेक होगी तो ट्रेंडिंग फॉल आएगा। फॉल में टारगेट 47,250 पहला और उसके बाद 47,000 लेवल। सिंपल क्लियर है यार हमारा सेटअप। तो ये दो मेजर लेवल्स हैं, जब ये ब्रेक होंगे तब ट्रेंडिंग मूव आएगा, अदरवाइज इन लेवल से मार्केट साइन दे रिवर्सल का तो प्ले करो ना। रिवर्सल किसने मना किया है, बस मार्केट आपको साइन दे, डायरेक्शन दे, तब प्ले करना है, रैंडमली नहीं कि मार्केट यहाँ आई और मैं तो भाई यहाँ से रिवर्सल प्ले कर लूँ, नहीं, वेट करो, मार्केट बताएगी आपको। मार्केट के साथ चलना है, अगेंस्ट नहीं चलना है, जो मार्केट बताए उसे फॉलो करो, ठीक है। तो सेटअप सिंपल यही है, ये रेंज है, ट्रेंडिंग मूव तब आएगा जब ये रेंज ब्रेक होगी, अदरवाइज रिवर्सल प्ले करो। अगर लेवल पे मार्केट आपको साइन दे रिवर्सल प्ले करो, सिंपल सेटअप है, होप क्लियर है। लेवल्स भी मैंने आपको बता दिए और मार्क कर लेना, एक ही बार मार्क करने, डेली चेंज नहीं करने, तो मार्क जरूर कर ले। चलिए अब Nifty की बात करते हैं। bank nifty का सेटअप तो यही है। Nifty में क्या, मैं Nifty में ट्वेंटी टू फोर थर्टी पे काम तो हुआ है, चाहे बड़ा मूव ना आया हो, लेकिन काम तो हुआ है। कल भी इसी लेवल पे काम होगा। आज ब्रेक होने के बाद बड़ा फॉल नहीं आया, छोटा फॉल था, लेकिन कल हम मान रहे हैं कि अगर ये सपोर्ट ब्रेक होगा मार्केट में एक बड़ा फॉल आना चाहिए और उसमें टारगेट होगा 22,350 लेवल। पहला ट्रेड यही है, 22,430 के बिलो Nifty नेगेटिव होगा, फॉल आएगा Nifty में और ये हमारा टारगेट लेवल होगा। सिंपल क्लियर सेटअप है। और अपसाइड मैंने सेम चीज़ बता रखी है, कोई भी रैली का ट्रेड है और मार्केट 22,520 के आसपास आए तो यहाँ आपको उस ट्रेड से एग्जिट हो जाना है। ये एक बहुत ही मेजर रेजिस्टेंस है, अभी हमें ये ब्रेक होती नहीं दिख रही है, इसके अबव तो हमें मार्केट को ट्रेड भी नहीं करना है। और यहाँ मिले मार्केट, यहाँ कोई भी रिवर्सल का साइन दे तो यहाँ से फॉल भी प्ले कर सकते हो, लेकिन बुलिश मार्केट में मैक्सिमम मार्केट यहीं तक जाती हुई दिख रही है, इसके अबव ट्रेड्स नहीं बनाने। तो ऑलमोस्ट सेम सेटअप है जो हमने कल बात की थी, ऑलमोस्ट सेम सेटअप है। 22,430 के बिलो मार्केट नेगेटिव, कहीं भी बुलिश ट्रेड मिले उसमें आपको यहाँ पे एग्जिट होना है 22,520 पे, और यहाँ से फॉल का या रिवर्सल का साइन मिले तो वहां से आप फॉल के लिए दोबारा ट्रेड बना सकते हैं। यहाँ से भी दोबारा मार्केट नेगेटिव एक्सपेक्टेड है। ये सिंपल Nifty का कल के लिए चार्ट्स पे सेटअप है। क्या ऑप्शन चेन इसे कंफर्म करिए, एक बार ऑप्शन चेन भी देख लेते हैं, क्योंकि कल ऑप्शन चेन ने ही बताया था कि भाई 22,500 पे मार्केट स्ट्रगल करेगी और वहां से फॉल आएगा। क्या आज भी ऑप्शन चेन वही बता रही है? देख लेते हैं एक बार ऑप्शन चेन में। चलिए ऑप्शन चेन पे आते हैं। 22,500 पे क्या हो रहा है? पहली चीज रजिस्टेंस है यार, 1 लाख का गैप हो गया है, 1,98,000 हुआ है call side, put side 98,000, 1 lakh का गैप मिल रहा है भाई साहब, मेजर रेजिस्टेंस है। इसीलिए कह रहा हूं इसके आसपास तो मार्केट को रिवर्स करना ही चाहिए, बहुत मेजर रेजिस्टेंस है। देखो ऑप्शन चेन में भी रेजिस्टेंस है, इंट्राडे चार्ट पे भी रेजिस्टेंस है, इनफैक्ट पोजिशनल चार्ट पे भी रेजिस्टेंस है जो वन डे टाइम फ्रेम पे है, और इसके साथ साथ सुपर ट्रेंड की भी रेजिस्टेंस है। तो सारी चीज़ें यही बता रही है कि ये लेवल ब्रेक करना बहुत मुश्किल होगा। यहाँ से हर बार हमें मार्केट में रिवर्सल और फॉल एक्सपेक्टेड है करंटली तो, ठीक है, एटलीस्ट कल, ठीक है। तो रेजिस्टेंस लेवल क्लियर है। सपोर्ट कहाँ है? 22,400 पे वीक है, कल भी वीक था आज भी वीक है, ठीक है, बहुत कम गैप है दोनों में। मेजर सपोर्ट कल भी 22,300 पे था, आज भी वही है। 1,25,000 हुआ है put side, call side 34,000, तो यहाँ भी 90,000 हुआ का गैप है, तो सेम रेंज है 22,300 से 22,500। कल के लिए भी Nifty की ये रेंज पता लग रही है। और एक लेवल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो है 22,500, क्योंकि इसके पास मल्टीपल रेजिस्टेंस है। यहाँ अभी तो मार्केट को एटलीस्ट स्ट्रगल करना चाहिए, इतना ईजी नहीं होगा इस लेवल को ब्रेक करना। और यहाँ से आप डेली देख भी रहे हो मार्केट में रिवर्सल आ रहा है, तो सेम कल भी वही एक्सपेक्टेड है। एक ही कंडीशन है रिवर्सल की कि मार्केट आपको साइन दे। अगर सडनली कोई बड़ी ग्रीन कैंडल बन गई लेवल के अबव तो वो रिवर्सल नहीं है। मार्केट लेवल पे आए, वहां पे रेड कैंडल बना एक, तो मार्केट आपको बता रही है हाँ भाई मैं स्ट्रगल कर रही हूँ, फिर रिवर्सल प्ले करो।
ठीक है, तो ये कल के लिए सेटअप है। होप सारी चीज़ें क्लियर है। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कर देना, एंड चैनल पे नए हैं तो क्या करना है अभी भी बताने की जरूरत है क्या यार, कर लो सब्सक्राइब। हमसे बेटर लेवल्स आपको कोई नहीं देने वाला है। मोर देन थ्री ईयर से प्रूव कर रहे हैं, आज भी वही दिखाई दिया, डेली यही कहानी है। सिर्फ आज की बात नहीं है कि आज लेवल्स पे काम हुआ, आज बॉटम टॉप हमारे लेवल्स पे ही बना bank nifty में, सिर्फ आज की बात नहीं है। मैक्सिमम टाइम आपको यही होता हुआ दिखाई देगा। तो अगर सच में आप प्रैक्टिकल रियलिस्टिक एनालिसिस मिस नहीं करना चाहते तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।